तो यार सुप्रीम कोट ने पॉल्यूशन सर्टिफिकेट को लेकर एक बहुती बड़ा अपडेट दिया है वो क्या है अपडेट? किसको अप पॉल्यूशन कराना जरूरी होगा? किसको पॉल्यूशन सर्टिफिकेट लेना जरूरी नहीं होगा? सब चीज के हम बात करेंगे तो अगले 5-7 मिनिट में आपको बहुत important information मिलेगी जो कि आपके लिए useful होगी तो चलिए शुरू करते हैं इसको जानना यार शुरू करने से पहले ये जो एक कीमती बटन है नीचे लाल कलर का subscribe का इसको प्रेस कर देना आपके लिए बिल्कुल free है लेकिन मेरे लिए motivation का काम करता है तो let's get started तो यार बात शुरू होती है 2017 से जब एक case की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोट ने ये कहता कि जिस भी गाड़ी का जिस भी वहिकल के पास PUC certificate, pollution under control certificate नहीं होगा उसका insurance renew भी नहीं होगा मतलब अगर आपके पास PUC है तो ही आपको कोई भी insurance company आपके वहिकल का motor vehicle का insurance करेगी otherwise हो नहीं करेगी ठीक है तो इससे हुआ क्या इससे हुआ ये कि क्योंकि pollution कराने की हमारी आदत तो आपको पता ही है हम pollution timely upgrade नहीं कराते हैं तो उससे हुआ क्या कि insurance भी उन गाडियों का नहीं हो पाया जिसके कारण रास्ते में रोड में जब हम देखते हैं कि accidents होते हैं उनमें claims में काफी दिक्कते हुई हैं तो उसी को लेकर GIC General Insurance Council Supreme Court पहुँचा उसने अपनी petition भी लगाई थी पहले अपील पे गया था तो अभी सुनवाई के दोरान Supreme Court ने अपना 2017 का फैसला वापस ले लिया है तो इससे हमारे जिंदगी में क्या फर्क पढ़ने वाला है वो जानते हैं पहले जानते हैं कि यह insurance कितने तरीके का होता है देखो insurance में लिए दो ही तरीके का होता है एक होता है life insurance जो की death के बाद जो भी पैसा मिलता है जो भी decide होता है वो होता है और एक होता है non life तो life and non life non life मतलब general insurance जिसमें सारे insurance आजाते हैं आपके health का भी आपके किसी भी चीज का property का आपके vehicle का, car का, motorcycle का जो जनरली एक साल के लिए रनी होता है और जो pollution होता है वो 6 महिने के लिए अब pollution और insurance 6 महिने तक तो चलो साथ साथ चलेंगे लेकिन जो अगला 6 महिने होगा क्योंकि हम timely pollution तो करवाते नहीं है कि कल खतम होने वाला है तो हम आज करवाएंगे ऐसा भी नहीं है आपने लास टाइम अपना pollution vehicle का कप करवाया था कॉमेंट में जरूर बताना तो pollution अपग्रेड नहीं करवाया आगे जाके कुछ टाइम बात करवाया मानलो एक महिने दो महिने बात करवाया तो अब insurance और उसकी date भिगड गई तो जब हमारे पास pollution होगा तो insurance नहीं होगा तो company क्या करेगी तो इस तरीके से हमारा insurance और pollution की dates mismatch होगी तो एक टाइम ऐसा होगा कि हमारे पास pollution नहीं होगा तो insurance भी नहीं मिलेगा इस चक्कर से 55% वहिकल insurance के बिना रोड में घूम रहे थे और उनसे होने वाले जो accidents थे उन cases में victims को बड़ी दिक्कत आई compensation के लिए तो victims को क्यों दिक्कत आई वो समझते हैं देखो जो insurance की coverage होती है न आपने अगर खुद insurance लिया है कभी भी तो आपको पता होगा तीन तरीके की होती है मैं गाड़ियों की बात करो वहिकल की इसमें क्या होता है सबसे पहले हमारे पास आता है zero depth, zero depreciation इसमें आपका सारा का सारा claim आपकी गाड़ी का कुछ भी part को company replace करती है 100% अपनी cost पे तो वो होता है zero depreciation का एक होता है comprehensive जिसमें major parts cover होते है बाकी parts जो होते हैं उसमें 50-50 या फिर जो percentage fix होती है आपको भी देना पड़ता है और company को भी देना पड़ता है insurance company को in case of accident एक तीसरे type का होता है जिससे हम बोलते हैं third party insurance अब third party पिछले दो में भी होती है लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ third party होता है और ये mandatory है क्यों? क्योंकि देखो insurance कभी भी आप अपने ले नहीं लेते हो गाड़ी का कोई भी insurance है आप सोच रहे हो कि आपको कुछ हो जाएगा तो उसके लिए सरकार आपके चलान काटरी अगर नहीं है नहीं भाई, अपने चिंता तो आप खुद ही करोगे ये सब मान के चल रहे है आपका insurance गाड़ी का इसलिए करवाया जाता है ताकि आपकी वज़े से अगर किसी सामने वाले को कोई नुकसान हो तो उसके लिए अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप क्या करोगे फिर इसलिए उसकी safety के लिए आपसे insurance करवाया जाता है कि in case अगर आपने उसकी गाड़ी को damage किया या उस person को कुछ हानी हुई तो insurance company उसे compensate करेगी आपके insurance में से तो insurance इसलिए करवाया जाता है तो अगर आपको ये information नहीं पताती तो comment में थमसब जरूर करना कि आप पता चल गई है तो insurance इसलिए होता है अब इस case में हुआ क्या कि किसी ने भी insurance नहीं करवाया तो third party insurance भी नहीं है तो अब जब accidents हुए तो जो भी victim है उसको देने के लिए compensation है ये जिसने damage किया है तो अब जब compensation देने के लिए नहीं है insurance है नहीं तो फर यहाँ पे आई बड़ी दिक्कत तो इसलिए GIC Supreme Court में जाती है Supreme Court को सारा मुद्दा ये समझाती है कि आपके जो 2017 का order था उसकी वज़े से ये नुकसान हो रहा है तो Supreme Court ने अपना ये order अब वापस ले लिया मतलब अब pollution mandatory नहीं है insurance के लिए तो अगर आपके पास pollution है तो भी insurance हो जाएगा नहीं है तो भी insurance हो जाएगा इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है तो मतलब pollution एक barrier नहीं है तो अब आप ये बता दूँ कि Supreme Court ने ऐसा फैसला decision दिया क्यों कि insurance नहीं होगा pollution के बिना तो हुआ क्या था कि जैसे आपको पता है winters में Delhi बिल्कुल gas chamber बन जाती है और Delhi नहीं पूरा इंडिया या mostly हो जाता है ऐसा पूरी gases में cover हो जाता है तो हुआ क्या था कि इसी को लेकर एक PIL फाइल की गई थी तो इसी केस की सुनवाई के दोरान Supreme Court ने का कि हाँ भई वहिकल से भी pollution तो होता है तो एक काम करो इनको insurance देना बदगर्दो जिसने PUC नहीं करवाई तो उसके कारण क्या हुआ कि सबने PUC करवाली तो सबके वहिकल्स की तो चैकिंग हो गई लेकिन उसका जो अब खामियाजा है अब हमें थोड़ा सा फील हुआ तो इसलिए अब इस decision को वापस ले लिया गया यही खुब सूर्ती हमारे Indian Constitution की कि अपना ही decision एक टाइम में वालिड होता है एक टाइम में अगर कुछ गलत भी लगता है तो कोट उसे वापस ले लेती है तो as per our society needs यह change होता रहता है तो I hope आपको information पसंद आई होगी और ऐसे information के लिए subscribe कर देना वीडियो को like and share करना Thank you so much, bye